नमस्कार, न्यूज़ क्लिक में आपका एक बार फिर से स्वागत है। आप देख रहे हैं हमारा बहुत ही खास कार्यक्रम itihas ke panne. दस साल पहले लगभग बहुत ही स्पेसिफिकली आम आदमी पार्टी का गठन हुआ था। 26 नवंबर को फॉर्मली लॉन्च हुआ था। 2 अक्टूबर 2012 को घोषणा की गई थी कि हम एक पार्टी लॉन्च करेंगे। अक्टूबर 2 और 26 नवंबर जो गांधी जी का जन्मदिन और फिर उसके बाद कॉन्स्टिट्यूशन डे, उस समय कॉन्स्टिट्यूशन डे के तौर पर नहीं मनाया जाता था, लेकिन ये इसलिए चुना गया था क्योंकि आम आदमी पार्टी एक मूवमेंट से उभर के निकली थी और वो कॉन्स्टिट्यूशनल प्रिंसिपल्स की जो politics थी उसके साथ अपनी आइडेंटिटी को मर्ज करना चाहती थी। तो हम आम आदमी पार्टी के बारे में बात करेंगे, क्या कुछ हुआ पिछले दस साल में, क्या अभी हो रहा है और अभी आगे भविष्य में आम आदमी पार्टी के क्या प्रॉस्पेक्ट्स नजर आते हैं। मेरे साथ जुड़ रहे हैं बहुत ही वरिष्ठ पत्रकार आशुतोष, जो जैसा कि आप जानते हैं सत्य हिंदी डॉट कॉम बहुत ही प्रसिद्ध और फेमस लोकप्रिय एक यूट्यूब चैनल है। इसके अलावा बहुत लंबे समय तक पत्रकार रहे हैं। इनके साथ एक और खासियत यह है कि ये आम आदमी पार्टी में भी शामिल हुए थे और कुछ समय उनके साथ रहे। तो सबसे पहले तो आशुतोष, हमारे इस कार्यक्रम के जुड़ने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।
बहुत बहुत शुक्रिया आपका बुलाने के लिए।
2011 इंडिया अगेंस्ट करप्शन एक बहुत लंबे समय के बाद एक मास मूवमेंट खड़ा हुआ था हिंदुस्तान में। उस समय की यूपीए सरकार को एकदम हिला के रख दिया था, करप्शन का मुद्दा एकदम छा गया था। 2012 में जब आम आदमी पार्टी की घोषणा की गई थी तो क्या लगा था कि एक नेचुरल प्रोग्रेशन है कि मूवमेंट से, मास मूवमेंट से एक तरह से पार्टी की तरफ जाना, एक तरह से सिविल सोसाइटी जो बहुत बड़े हद तक शामिल थी इंडिया अगेंस्ट करप्शन में, ये डायरेक्ट इलेक्टोरल और पार्टी politics में जा रही है। क्या ये ऐसा ही मूवमेंट था?
नीलांजन बहुत बहुत शुक्रिया आपको हमें इस कार्यक्रम में बुलाने के लिए। देखिए, मुझे अच्छी तरीके से याद पड़ता है कि जब ये आंदोलन चल रहा था तो उस वक्त पहली बात तो किसी को भी इस बात का अंदाजा नहीं था कि आंदोलन इतना बड़ा आंदोलन हो जाएगा। जब पहली बार जंतर मंतर पर बैठने की बात हुई थी और अन्ना हजारे को मनाया गया था, तो अन्ना हजारे चाहते थे कि रालेगांव सिद्धि में ही वो बैठे या ज्यादा ज्यादा मुंबई में बैठे, क्योंकि उनको इस बात का, का, का भरोसा नहीं था कि उनके अनशन करने पे बहुत सारे लोग इकट्ठा होंगे।
तब उन उन्होंने जब ये कहा गया कि नहीं, अगर आप दिल्ली में नहीं बैठेंगे तो फिर जो एक राष्ट्रीय जो सोच है उसके साथ आप जुड़ नहीं पाएँगे और ये एक अलहदा घटना होकर निकल के रह जाएगी। तब अन्ना हजारे ने एक प्रॉमिस लिया था, कहा था कि आप 200 अगर लोग अगर इकट्ठा कर लेंगे तो फिर मैं आ जाऊँगा। तो 200 लोगों को इकट्ठा करने से बात शुरू हुई थी।
जी।
लेकिन जंतर मंतर पर जब पहले दिन आ, लोग वहाँ पे काफी संख्या में आए और मीडिया ने बहुत जबरदस्त तरीके से इसकी कवरेज की और फिर जो कहते हैं रेस्ट is history.
जी।
तब तक पहली बात तो arvind kejriwal इस आंदोलन के आर्किटेक्ट थे और अन्ना हजारे इस आंदोलन के, के का चेहरा थे। आ, लेकिन जो पूरी सांगठनिक भूमिका थी वो पूरी arvind kejriwal और उनकी टीम निभा रही थी, वही लीड कर रहे थे, वही स्ट्रेटजी बना रहे थे।
जी।
तब तक इनके दिमाग में ये नहीं था कि आंदोलन इतना कामयाब आंदोलन हो जाएगा और भारत सरकार उनसे डायरेक्टली बात करने लगेगी। आ, तो राजनीतिक पार्टी बनाने की बात तो उस वक्त उनके दिमाग में थी नहीं। लेकिन जब ये आंदोलन बहुत कामयाब हो गया, खासतौर पर रामलीला मैदान आंदोलन, भारत सरकार उनसे बात करने लगी, लोकपाल को लेकर सरकार और जो आंदोलनकारी थे इनके बीच में कमेटी के गठन हुआ और लोकपाल आएगा इस बात की पॉसिबिलिटी बढ़ गई।
जी। जी।
तो कुछ समय के बाद ये हुआ कि इतना इतनी ऊर्जा निकली है, इस ऊर्जा को कहीं ना कहीं संगठित करना चाहिए, क्योंकि लोगों को जो पारंपरिक राजनीतिक दल है और राजनीति है उससे थोड़ी उकताहट है। तो इस पर, इस पूरे मसले पर काफी गहन चिंतन हुआ था। और मुझे याद पड़ता है कि एक दिन अचानक, मैं तो तब आईबीएन सेवन में था, लेकिन मेरी सहानुभूति इस आंदोलन के साथ थी।
जी।
तो अचानक एक दिन arvind kejriwal का मेरे पास फोन आया कि आपसे कुछ बातचीत करनी है, आप आइए।
हम्म।
तो मैं कौशाम्बी गया, तो वहाँ वो ये कह रहे थे कि क्या राजनीतिक दल हमको बनाना चाहिए।
जी।
तो मेरी राय थी कि हाँ बिल्कुल राजनीतिक दल बनाना चाहिए। अब राजनीति में कितने कामयाब होंगे, नहीं कामयाब होंगे, एक अलग तरीके का सवाल था।
जी।
लेकिन मेरी मेरी राय थी और कि जिस तरीके से लोग इस आंदोलन के साथ जुड़े हैं, जिस तरीके से भ्रष्टाचार को लेकर लोगों के मन में चेतना जागी है और जिस तरीके से राजनीतिक दलों को लेकर लोगों के मन में गुस्सा है, वैसे में अगर कोई एक राजनीतिक दल बनता है तो आज नहीं तो कल वो कामयाबी हासिल कर सकता है। ये सोच थी और इस सोच के तहत इस राजनीतिक दल दल बना था। तब तो किसी को भी उम्मीद नहीं थी कि इतने कम समय में दिल्ली का चुनाव भी जीत जाएँगे और दस साल के अंदर राष्ट्रीय पार्टी भी बन जाएँगे।
जी। अ, जिस प्रिंसिपल से आम आदमी पार्टी के गठन किए थे, पहले तो उसके बारे में थोड़ा सा आपसे समझना चाहेंगे, और क्या आज के जो प्रिंसिपल्स हैं पार्टी में, इसमें कुछ डेविएशन या फिर कुछ अ, मतलब परिवर्तन आया है जिसको लेके काफी लोग नाखुश हैं? मतलब आप जैसे लोग पार्टी के साथ शामिल नहीं है, दर्शाता है कि शायद वो प्रिंसिपल्स नहीं रही जो लेके चली गई थी पार्टी शुरू में।
देखिए, पर ये जो पूरा आंदोलन था वो एक तरीके से अगर आप देखें तो भारत के डेमोक्रेसी को डिफाइन करने का आंदोलन था।
जी।
इसमें एक तरीके से ये कहा गया था कि सरकार अगर कोई नीति बनाती है, कोई पॉलिसी लेती लेके आती है तो जनता से बातचीत करनी चाहिए।
टोटल ट्रांसपेरेंसी होनी चाहिए और भ्रष्टाचार के मसले पर कड़ाई से निपटना चाहिए।
जी।
साथ ही साथ अगर कोई मीटिंग हो रही है तो वो तो इस हद तक गए थे कि उनका ये कहना था कि भाई उस मीटिंग को भी लाइव स्ट्रीमिंग करनी चाहिए, लाइव स्ट्रीमिंग करनी चाहिए।
पब्लिक नहीं बिल्कुल।
तो साथ ही साथ स्वराज की बात करते थे, मतलब फैसले लोगों से पूछ कर किए जाएं, लोगों के राय मशवरे से किए जाएं, हर चीज जनता को बताना चाहिए। तो जो डेमोक्रेसी हमारे देश में एग्जिस्ट करती थी वो नेक्स्ट स्टेज डेमोक्रेसी की बात कर रहे थे, या आप ये कह सकते हैं कि डायरेक्ट डेमोक्रेसी की बात कर रहे थे कि जनता से पूछे बगैर आप कोई काम नहीं करेंगे, सब कुछ जनता से पूछ के करेंगे और हंड्रेड परसेंट ट्रांसपेरेंसी होनी चाहिए।
हम्म।
आलाकमान कल्चर, राजनीतिक दलों के अंदर जो एक आलाकमान कल्चर है, जो हाईकमान कल्चर है, उसके सख्त खिलाफ थे। ये क्या है, आ, कुछ लोगों के पास पावर होती है, टोटल सेंट्रलाइजेशन ऑफ पावर है, टोटल डिसेंट्रलाइजेशन होना चाहिए, टोटल ट्रांसपेरेंसी होनी चाहिए, टोटल डेमोक्रेसी होनी चाहिए, टोटल कंसल्टेशन होना चाहिए और और राइट टू रिकॉल होना चाहिए।
जी।
अगर कोई आदमी काम नहीं कर रहा है या कोई प्रतिनिधि काम नहीं कर रहा है तो उसको वापस बुलाने का का भी होना चाहिए। अब अगर हम आज के आम आदमी पार्टी को देखें तो आम आदमी पार्टी बिल्कुल उल्टी है। ये वो ये दरअसल वो आम आदमी पार्टी है ही नहीं जिन उद्देश्यों, जिस आदर्शों को लेकर आंदोलन शुरू हुआ था और जिसको लेकर ये आ, पार्टी बनी थी। मुझे अच्छी तरीके से याद है कि जब आ, आ, मैं जब ये कैंडिडेट का सिलेक्शन कर रहे थे पहली बार, तो इस बात का ध्यान रख जी 2013 में, तो इस बात का पूरा ध्यान रखा गया था कि किसी भी तरीके की कोई भी आ, इनके ऊपर कोई दाग नहीं होना चाहिए।
2013 में।
और एक एक कैंडिडेट को लेकर कई बार रिसर्च होती थी, उनसे इंटरव्यूज होते थे, उनसे पूछताछ होती थी, और तब जब ये हंड्रेड परसेंट कॉन्फिडेंट हो जाते थे कि नहीं इनके खिलाफ कोई दाग नहीं है, तब ये जो है वो, वो कैंडिडेट का सिलेक्शन करते थे। और कैंडिडेट सिलेक्शन के बाद भी अगर किसी के खिलाफ किसी तरीके की कोई शिकायत मिल जाती थी, जब प्राइमा फेसाई ठीक लगती थी, तो उस कैंडिडेट को विड्रॉ भी कर लेते थे।
जी।
आपको याद होगा जो पहला चुनाव हुआ था, जहां तक मुझे ध्यान पड़ रहा है, उसमें बजाय सत्तर की जगह सिक्सटी नाइन ही कैंडिडेट थे, क्योंकि एक कैंडिडेट के खिलाफ अंत में कुछ ऐसी चीजें मिली थी जिसको उन्होंने कहा था कि हम विड्रॉ करते हैं उस कैंडिडेट को।
जी। जी।
अब अगर आज अगर आप देखें तो आम आदमी पार्टी तो बिल्कुल एक राजनीतिक दल की तरीके से हो गई है। जब आम आदमी पार्टी बनी थी, it was anything but a political party. Now Aam Aadmi Party is everything like a political party. So there is hardly.
तो क्या तो क्या कहना ठीक ये होगा कि जिस वैल्यू सिस्टम को रिप्लेस करना चाहते हैं वही वैल्यू सिस्टम को बिलीव करने लगी है। जिस तरह से कम्युनलिज्म से कॉम्बैट करना चाहती थी, अब वही पार्टी सॉफ्ट हिंदुत्व की बात करती है। करप्शन को लेके सवाल हैं कई सारे। ये तमाम जो चीजें डेमोक्रेसी को लेके बहुत वो परेशानी है। आला कमान की आप बात कर रहे थे तो यहाँ पे भी अब बिल्कुल आला कमान है, arvind kejriwal के अलावा कोई दिखाई नहीं देता। हम लोग मजाक में बोलते हैं arvind kejriwal को छोटा मोदी करके बहुत लोग रेफर करते हैं। तो कई सारे इस चीजें हमको देखने को मिलती है। तो क्या लगता है कि मतलब एक टोटल यू टर्न हो गया है आम आदमी पार्टी का and it is just like any other political party?
देखिए, मैं इसको दूसरे तरीके से डिफाइन करता हूँ। मेरा अपना मानना यह है कि जब ये लोग राजनीति में आए थे तो ये कहते थे कि हम राजनीति करने नहीं बल्कि राजनीति को बदलने के लिए आए हैं।
जी। राइट।
और जब मैं आम आदमी पार्टी में था तो मैं अक्सर जब मैं दिल्ली से बाहर कहीं जाता था, सभा करता था, रैली करता था, तो ये हमारा कोर पॉइंट होता था कि भाई हम लोग तो प्रोफेशनल्स थे, हम लोग अपने फ़ील्ड में अच्छा काम कर रहे थे, हम लोग अच्छी नौकरियों में थे, अपनी नौकरियाँ छोड़कर आए हैं, तो यहाँ हम एमएलए एमपी बनने के लिए नहीं आए, मंत्री गवर्नर बनने के लिए नहीं आए, बल्कि राजनीति को बदलने के लिए आए हैं।
बिल्कुल।
और राजनीति अगर बदलेगी तो देश बदल जाएगा, बदलेगा। जिस तरीके का भ्रष्टाचार है वो शॉर्ट टर्म में नहीं हो सकता, उसको उसके लिए बहुत कुर्बानियाँ देनी पड़ेंगी। लेकिन हकीकत यह है कि आज की तारीख में जो राजनीति बदलने आए थे वो वो खुद बदल गए पूरी तरीके से। और क्यों हुआ ऐसा? ऐसा इसलिए हुआ क्योंकि politics ने इनको पूरी तरीके से अप्रोप्रिएट कर लिया। ये politics को, को, को बदलना चाहते थे और politics ने ही इनको अपने हिसाब से बदल लिया। ये जो appropriation of Aam Aadmi Party and its leadership by politics, ये एक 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 बड़ी चीज है, क्योंकि इलेक्टोरल politics में आने पर बहुत तरीके के टेम्पटेशंस होते हैं। वो सबसे बड़ा टेम्पटेशन ये होता है कि आप अगर सत्ता में हैं तो सत्ता में बने रहना आपकी मजबूरी हो जाती है।
जी।
अगर आप एमएलए हैं तो फिर आप एमएलए में एमएलए बने रहना मजबूरी हो जाती है। एमपी है तो एमपी बने रहना चाहते हैं, मिनिस्टर है तो मिनिस्टर बने रहना चाहते हैं। तो आम आदमी पार्टी पहले अटेम्प्ट में ही सरकार में आ गई थी और जो पहली गलती की थी वो ये थी Congress के साथ मिलकर इन्होंने सरकार बनाई थी।
राइट।
तो और उस तो जो जो सत्ता में आने का जो एक लल, ललक थी वो जब आपने पहले ही स्टेप पे आपने कंप्रोमाइज किया तो उसके बाद कंप्रोमाइज के रास्ते पूरी तरीके से खुल गए थे।
राइट।
इसलिए आम आदमी पार्टी, अब मुझे अच्छी तरीके से याद है कि जब शाजिया इल्मी को आर के पुरम से जब टिकट दिया गया था तो बहुत आम आदमी पार्टी के कई बड़े नेता ब्रैक करते थे।
जी।
वो कहते देखिए आर के पुरम से हमने हमने शाजिया इल्मी को खड़ा किया है, ना हमने जात को जात को देखा, ना धर्म को देखा, ना कुछ कुछ देखा, हमने कैंडिडेट देखा।
जी। राइट।
और इसलिए एक ऐसी कॉन्स्टिट्यूएंसी में हमने खड़ा खड़ा किया जहाँ पे किसी तरीके का जाति का या धर्म का कॉम्बिनेशन शाजिया इल्मी के साथ नहीं होता है।
जी, जी।
अब वहाँ से आने के बाद अगर वो पार्टी लक्ष्मी और गणेश की मूर्ति की तस्वीर की बात करने लगती है, वो हनुमान चालीसा पढ़ने लगती है, हनुमान मंदिर जाने लगती है और शाहीन बाग के मसले पर चुप रहती है, बिल्किस बानो के मसले पर कोई सवाल नहीं करती है, तो आप समझ लीजिए कितना बड़ा बदलाव आम आदमी पार्टी में आया है।
हुँ। जी।
तो दरअसल अब जो आम आदमी पार्टी है ये वो आम आदमी पार्टी है ही नहीं जिन उद्देश्यों, जिन आदर्शों और जिन मूल्यों को लेकर आम आदमी पार्टी बनी थी।
आपने 2013 का फैसला के बारे में रेफर किया कि जब आम आदमी पार्टी को उतने पर्याप्त सीट नहीं थे जिससे उनकी मेजोरिटी आ सके और सरकार बना सके, तो आउटसाइड सपोर्ट लेके Congress से सपोर्ट लेके सरकार बनाई गई थी। तो क्या उस बार कोई इंटरनल पार्टी के अंदर डिबेट हुआ था या वहां वहीं से सारा का सारा जो है एक तरह से डिसीजन मेकिंग प्रोसेस में डेमोक्रेटाइजेशन या वो कुछ किसी भी तरह की डेमोक्रेटिक पार्टिसिपेशन नहीं हो रही थी?
नहीं ये <coughs> माफ़ करिएगा।
नहीं।
देखिए उस दौरान बहुत डिबेट डिस्कशन होते थे। पार्टी के अंदर भी होते थे और सारे फैसले जो है वो बातचीत करके लिए जाते थे। उस वक्त ऐसा नहीं था कि arvind kejriwal की ही हमेशा चलती थी। ये जो बदलाव आया है, ये बदलाव करीब करीब 2015 विधानसभा चुनाव के बाद आया, नतीजों के बाद आया है। उस वक्त बहुत फ्रीक्वेंटली पीएसी की बैठक होती थी, कोर कोर ग्रुप की बैठक होती थी, फैसले वहाँ होते थे, वहाँ डिसएग्रीमेंट्स होते थे, वहाँ एक दूसरे को लेके ऊपर तीखी टिप्पणियाँ भी होती थी और ये ज़रूरी नहीं होता था कि arvind kejriwal की बात को 100 परसेंट मान ही लिया जाए। आ, वो उस वक्त फ़र्स्ट अमंग इक्वल्स थे, आ, लेकिन सब उनके सबॉर्डिनेट थे या वो सबके बॉस थे, ऐसा नहीं था उस वक्त, ऐसा नहीं था।
जी। ऐसा नहीं। जी। तो ये रिजल्ट मतलब 70 में से 67 जीतने के बाद ये आया कि मतलब जो हम कहते हैं कि success went to their head.
आ, थोड़ा सा मुश्किल काम है इस, इसको जवाब दे पाना, लेकिन जो मैंने जितना समझा है कि arvind kejriwal के अंदर और उनकी पार्टी के अंदर ये बुनियादी बदलाव क्यों आए।
जी।
देखिए, एक तो चीज ये थी कि जब आ, जब 2013 में सरकार बनी और उनचास दिन में आपने सरकार से इस्तीफा दे दिया, तो भारतीय जनता पार्टी ने जो कैंपेन किया था, भगोड़ा कैंपेन, और उसके बाद लोकसभा की सातों सीटें आम आदमी पार्टी हार गई थी।
हम्म। जी।
उस वक्त जो आम आदमी पार्टी के अंदर जो डेस्पेयर था, जो जो अनिश्चितता का माहौल था, जो एक तरीके से डिस्पेयर को हिंदी में मेरे पास शब्द नहीं है, बहुत ही ज़्यादा निराशा का माहौल था उस वक्त।
जी।
और ये था कि अगर हम अगर सरकार में नहीं आए तो ये पूरा आंदोलन और पार्टी पूरी तरीके से बिखर जाएगी।
राइट।
ये एक एक सोच थी उसके अंदर। और उसी वक्त अगर आप देखें तो योगेंद्र यादव arvind kejriwal के मन में एक एक सवाल पैदा हुआ, उनके मन में शक पैदा हुआ कि दरअसल योगेंद्र यादव प्रशांत भूषण के साथ मिलके उनको नेशनल कन्वीनर के पद से हटाना चाहते हैं। और आपको याद होगा कि उन दिनों वो इतने आदर्शवादी थे कि एक मामला था, उस मामले की सुनवाई के दौरान कोर्ट में कोर्ट ने कहा कि आप ये बेल बॉन्ड भर दीजिए, तो उन्होंने कहा कि मैं बेल बॉन्ड नहीं भरूँगा, मैं जेल जाना पसंद करूँगा, और वो जेल चले गए।
जी। जी। राइट।
जबकि बेल बॉन्ड एक बहुत ही नॉर्मल सी रूटीन सी प्रक्रिया होती है, बहुत ही रूटीन सी प्रक्रिया थी, तो एक हफ़्ते के लिए जेल चले गए।
बहुत नॉर्मल
उसी दौरान जो अरविंद के मन में एक कहीं ना कहीं एक सवाल पैदा हुआ कि उनके अपने साथी जिन पे सबसे ज़्यादा ट्रस्ट करते हैं वही उनको जो है पद से हटाना चाहते हैं और हार का ठीकरा उनके माथे पे फोड़ना चाहते हैं। आपको याद होगा कि योगेंद्र यादव की एक बड़ी मशहूर चिट्ठी प्रेस में लीक हुई थी और उसके बाद जब वो जेल से छूटते हैं और छूटने के बाद फिर जंगपुरा में प्रशांत भूषण के घर पे एक मीटिंग होती है।
राइट। जी। जी, जी, जी। जी।
उस मीटिंग में वो बात करते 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 अचानक arvind kejriwal बहुत बुरी तरीके से फूट फूट कर रोते हैं। और उस वक्त उनके, उन्होंने जो शब्द कहे थे, उन्होंने ये कहा था कि मैं दरअसल क्या मैं नेशनल कन्वीनर बनने के लिए राजनीति में आया हूँ? आप में से कोई जो आदमी नेशनल कन्वीनर बनना चाहे बन जाए, मुझे कोई दिक्कत नहीं है।
जी।
तो उस व्यक्ति का जिसको आज हम इतना मजबूत मानते हैं, वो एक बच्चे की तरह से फूट फूट कर रोया था। और तब मैंने जाके उनको चुप कराने की कोशिश की थी, समझाने की कोशिश की थी, और भी एक दो लोग थे, वो लोग समझाने की कोशिश उन्होंने की थी।
जी।
मुझे लगता है कि वो एक टर्निंग पॉइंट था और उस टर्निंग पॉइंट के बाद उनके मन में ये आया कि जो उनके बहुत करीबी लोग हैं वो भी शायद आ, उनके साथ नहीं है, उनके विश्वास पात्र नहीं है और किसी में विश्वास नहीं करना चाहिए।
जी।
फिर आ, उस वक्त पूरे चुनाव के दौरान प्रशांत भूषण और योगेंद्र यादव का जो रवैया था वो arvind kejriwal को हमेशा लगता था कि ये बगावती है और ये चुनाव को सबोटाज करना चाहते हैं, चुनाव में हराना चाहते हैं। और कुछ ऐसे कैंडिडेट्स थे जिनका चुनाव किया गया था और उन कैंडिडेट्स को प्रशांत भूषण पसंद नहीं करते थे।
जी।
उनको लगता था कि जो हमारे मानदंड है उन मानदंड पे खरे नहीं उतर रहे हैं। तो कई बार ऐसे मौके भी आए थे जब वो प्रेस कॉन्फ्रेंस करना चाहते थे। आपको याद होगा कि प्रशांत भूषण के पिताजी शांति भूषण का एक बड़ा फेमस बयान आया था कि देखिए सब किरण बेदी और अजय माकन बेहतर है और arvind kejriwal तो तीसरे नंबर के नेता है।
जी, जी, जी।
तो उस वक्त रोज ये टकटकी लगी रहती क्योंकि तब मैं दिल्ली आम आदमी पार्टी का कन्वीनर था।
जी।
तो ये सारा घटनाक्रम मिला के मुझे लगता है कि अरविंद के मन में एक शंका पैदा हुई कि वो किसी पर विश्वास करना ठीक नहीं, चाहे वो अपना कितना ही करीबी क्यों ना हो।
हम्म।
और उसके बाद जब वो सत्तर में से सड़सठ सीटें जीत गए जो अप्रत्याशित था, तब उनको लगा कि सब कुछ तो मेरी वजह से है।
राइट।
तो वहां से जो बदलाव हुआ है वो अब जिस मकाम पे आम आदमी पार्टी दिखाई पड़ती है वो उसकी एक बड़ी तार्किक परिणति, लॉजिकल कंक्लूजन तक पहुंची है वो।
राइट। आपने मतलब बहुत ही संक्षेप में और बहुत ही अच्छी तरीके से समझाया कि किस तरह से जो उनके प्रिंसिपल्स और जो आइडियोलॉजिकल इश्यूज थे उसमें किस तरह से परिवर्तन आया, इंटरनल फंक्शनिंग में किस तरह से परिवर्तन आया। अब समझना चाहते हैं कि अगर हम इलेक्टोरली आम आदमी पार्टी का देखें, एक तरह से हम कह सकते हैं कि दिल्ली में वो शायद परमानेंस की तरफ जा रही है, you know, political permanence की तरफ, as a natural party of governance जो जो कहा जाता है अंग्रेजी में। दूसरा, पंजाब में इस साल मतलब एक बहुत ही स्पेक्टेकुलर जीत हासिल हुई और अब वेरी रिसेंटली गुजरात में पांच सीटें और बारह परसेंट के करीब वोट, आ, बहुत कम नहीं है। हालांकि इसके अट्ठानवे के आ, साथ थोड़े बहुत गुजरात में कंपैरिजन्स हैं। जब शंकर सिंह वाघेला की जो ऑल इंडिया राष्ट्रीय जनता पार्टी थी उसने भी करीब बारह परसेंट वोट लिए थे और चार सीटें जीते थे, लेकिन वो सिंगल इलेक्शन पार्टी बन के वाइंड अप कर गई थी, एटलीस्ट गुजरात की बात करें तो हम।
तो ये जिस सिचुएशन में आम आदमी पार्टी है, एमसीडी में भी मेजॉरिटी मिली है, हालाँकि बहुत लोग मानते हैं कि परफॉर्मेंस उतनी अच्छी नहीं हुई है जितना लोग एक्सपेक्ट कर रहे थे। इलेक्टोरली आप उनके प्रोस्पेक्ट्स को किस तरह से देखते हैं?
मैं बार बार आम आदमी पार्टी के बारे में एक चीज कहता हूँ, वो ये कि Aam Aadmi Party is like an elephant in the room and nobody knows its size.
Right.
कि ये ये एक ऐसे एक ऐसा हाथी है जिसको जिसके बारे में किसी को अंदाजा ही नहीं है। और इसके बारे में मैं दो चीजें और भी कहता हूं। एक तो ये कहता हूं कि ये वो पार्टी है जो कभी भी आ, सारे प्रेडिक्शन को भुला के कोई अजूबा कर सकती है राष्ट्रीय स्तर पे, आ, और अचानक गायब भी हो सकती है।
राइट।
ये दोनों चीजें मैं साइमल्टेनियसली कहता हूं, लोगों को मेरी बात पे भरोसा नहीं होता है, क्योंकि जो आम आदमी पार्टी के की जो इंटरनल फंक्शनिंग है, या आप और हमारे जैसे लोग जो इनको बहुत करीब से देखते हैं, हमारा आपका नजरिया थोड़ा सा फर्क है, लेकिन जनता का नजरिया आम आदमी पार्टी को देखने का अभी भी अभी भी अलग है। लोगों के बीच में अभी भी आम आदमी पार्टी की छवि एक ऐसी पार्टी की है जो दूसरी पार्टियों से थोड़ी बेहतर है, थोड़ी बेहतर है।
अलग है, अलग है।
और इसकी इस, इसकी जो इस, इसका जो न्यूनेस है वो यही है कि ये सबसे नई पार्टी, इसको लोगों ने अभी आजमाया नहीं है। क्योंकि आजमाया नहीं है, और एक चीज और समझना चाहिए कि Aam Aadmi Party is basically a protest vote against the traditional political system and traditional political party.
हम्म।
तो लोग लोग ये उस संदर्भ में कभी भी अगर लोग ट्रेडिशनल पॉलिटिकल सिस्टम से हिंदुस्तान के अगर अगर वो नाराज होंगे तो आम आदमी पार्टी स्वाभाविक तौर पर उनकी आ, आ, उनका, उनका चुनाव होगी, बहुत ही स्वाभाविक तरीके से।
जी।
आ, तो इसका जो इस, इसकी जो पूरी जनता के बीच में जो समझ है और हमारे आपके बीच में समझ है, उसमें काफी फर्क है। इसीलिए गुजरात के अंदर अगर आप देखें कि एक पार्टी जो छह महीने पहले तक कुछ भी नहीं थी, वहां पे सिर्फ दो म्युनिसिपल चुनाव जीते, इनकी कोई लीडरशिप नहीं थी, इनका कोई संगठन नहीं था, लेकिन सडनली तेरह परसेंट वोट लेकर आ जाती है।
बिल्कुल। जी।
गुजरात के अंदर बिना किसी कारण के 2014 में चार लोकसभा की सीटें जीत जाती है और दो लोकसभा की सीटें और जीत सकती थी, आनंदपुर साहिब जैसी सीट जीत सकती थी।
जी।
और 2017 में जब विधानसभा का चुनाव होता है तो वो सेकंड सबसे बड़ी पार्टी बनकर उभरती है और उसके बाद 2022 में तो बानवे सीट लेकर आ जाती है और सारे ट्रेडिशनल लीडर्स जो है वो हार जाते हैं। प्रकाश सिंह बादल हार सकते हैं, कोई सोच सकता था? सुखबीर बादल हारते हैं, प्रकाश सिंह बादल हारते हैं, कैप्टन अमरिंदर सिंह हारते हैं, नवजोत सिंह सिद्धू हारते हैं, चन्नी हारते हैं, यानी पूरी की पूरी पंजाब की लीडरशिप खत्म हो जाती है। और कौन जीतते हैं?
जी।
वो जो राज, जो पंजाब की politics से अपस्टार्ट है, जिनको कोई जानता ही नहीं है, जिनकी कोई राष्ट्र क्षेत्र के स्तर पर कोई कोई पहचान नहीं, सिवाय भगवंत सिंह मान या एक दो लोगों के। तो ये क्यों होता है? या दिल्ली के अंदर भी वो बारह में बनती है, तेरह में अट्ठाईस सीटें लेके चली आती है और Congress पार्टी आठ पे सिमट जाती है, अगली बार सड़सठ सीटें आती, फिर बासठ सीटें आती।
तो ये जो ओवरवेलमिंग सपोर्ट आम आदमी पार्टी को है, वो दरअसल लोगों का प्रोटेस्ट वोट है against the traditional political parties. तो अगर कभी भी आम आदमी लोगों को ये लगा कि नहीं जो मौजूदा पार्टियाँ हैं BJP Congress उनके साथ न्याय नहीं करती हैं, तो ये कभी भी एक बहुत बड़ी अखिल भारतीय ऑल इंडिया फोर्स के तौर पर इमर्ज कर सकती है। हम लोग कुछ भी कहते रहे कि ये, ये इसकी इस इस संभावना से मैं इनकार नहीं करता हूँ, लेकिन एक गलती जो आम आदमी पार्टी कर रही है वो ये कर रही है कि अब वो सारे के सारे जो है वो ट्रेडिशनल पॉलिटिकल पार्टीज के हथकंडे को इस्तेमाल करने लगी है।
जी।
तो इसका जो इसका जो इसकी जो सबसे बड़ी पूंजी थी वो इसका इसकी मॉरल कैपिटल है कि ये लोग राजनीति करने नहीं, राजनीति को बदलने के लिए आए हैं, ये लोग ईमानदार लोग हैं, ये लोग ट्रेडिशनल पॉलिटिशियन नहीं है।
जी।
उस इमेज में अब काफी डाइल्यूशन आ रहा है। तो इसलिए अगर आम आदमी पार्टी कोर्स करेक्शन कर ले तो this will always be a party जो जिसको लोग बहुत इज्जत के साथ देखेंगे। अन्यथा धीरे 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 ये भी संभावना हो सकती है कि अचानक एक दिन ये गायब भी हो जाए।
जी।
वो उस पॉसिबिलिटी को मैं रूल आउट नहीं करता। जहाँ तक दिल्ली का सवाल है, दिल्ली का सवाल महत्वपूर्ण है, लेकिन एक दिक्कत क्या पैदा हो रही है कि arvind kejriwal के नीचे किसी तरीके की कोई लीडरशिप नहीं है, इसीलिए एमसीडी में आम आदमी पार्टी को उतनी सीटें नहीं मिलती जितनी मिलनी चाहिए थी।
हम्म।
लोकसभा के चुनाव में तो पूरी तरीके से दो बार चुनाव लड़े, एक भी सीट इनको नहीं मिली है, और 2019 में तो तीसरे नंबर पर पार्टी थी, इसका वोट शेयर भी 18 परसेंट था, Congress का चौबीस पर, बाईस परसेंट के आसपास।
जी। जी, जी, जी।
तो इसका मतलब ये कि लोगों को यकीन arvind kejriwal के चेहरे पर है, दिल्ली में भी और दिल्ली के बाहर भी, और वो कितने दिन तक बना रहता है ये देखने वाली बात होगी।
दो सवाल निकलते हैं। एक तो आपने कोर्स करेक्शन की तरफ इंडिकेट किया, तो किस तरह का कोर्स करेक्शन होना चाहिए। दूसरी बात यह कि आज हम 2022 में बैठे हुए हैं, 2023 में कई सारे बहुत इंपॉर्टेंट असेंबली इलेक्शंस हैं और उसके बाद 2024 का जिसको हम लोग बोलेंगे कि वर्ल्ड कप फाइनल है, लोकसभा का चुनाव। तो जो 2023 में जो चुनाव होने वाले असेंबली सीट्स में, उसमें एक खासियत यह है कि इनमें से तीन ऐसे बड़े स्टेट हैं, मध्य प्रदेश, राजस्थान और छत्तीसगढ़, जिसको हम लोग कहते हैं कि bipolar state, straight away BJP versus Congress fight अभी तक। कर्नाटक में भी रीजन्स बटे हुए हैं, ट्राइपोलर है पार्टी, लेकिन Congress के कुछ अपने डायरेक्ट एरियाज हैं जहाँ पे वो कॉन्टेस्ट में है भारतीय जनता पार्टी के साथ। एक तरह से डिमार्केटेड टेरिटरीज हैं नॉन BJP पार्टीज में कर्नाटका में। तो ऐसे सिचुएशन में क्या आप आम आदमी पार्टी को एक सडनली ओवरनाइट फिर से स्प्रेड करते हुए देखते हैं, जिस तरह से आप कह रहे थे कि गुजरात में, हालाँकि गुजरात में मुझे याद है 2014 के चुनाव के समय में भी बहुत जोश था, उन्होंने अक्रॉस the सारे सीट्स में कैंडिडेट खड़े किए थे, लेकिन फिर भी उनका नेटवर्क नहीं था और अगले 2017 में बिल्कुल ही एब्सेंट थी वो एक तरह से। तो दो कोर्स करेक्शन और 2023 और 2024 के प्रोस्पेक्ट्स।
आ, कोर्स करेक्शन की पॉसिबिलिटी तो मुझे कम दिखाई पड़ती है।
जी।
और वो इसका कारण ये है क्योंकि अब आम आदमी पार्टी के अंदर कोई बताने वाला नहीं कि हमको कोर्स करेक्शन करना है, कोर्स करेक्शन नहीं करना है। अब वहाँ पे फैसले जो है वो एक आदमी करते हैं, उनसे कोई कंटेस्ट नहीं करता, उनसे कोई डिसएग्रीमेंट नहीं रखता है। तो इसलिए कोर्स करेक्शन की पॉसिबिलिटी मुझे थोड़ी कम लग रही है। लेकिन arvind kejriwal में खासियत यह भी है कि उनके अंदर उनके अंदर वो आइडियोलॉजिकल रिजिडिटी नहीं है। अगर उनको लगेगा कि जिस रास्ते पर चल रहे हैं, इस रास्ते पर चलते हुए उनको राजनीतिक कामयाबी नहीं मिलेगी, तो वो ओवरनाइट कोर्स करेक्शन कर लेंगे। और वो ऐसा ऐसा करने के लिए वो बहुत आ, उनके अंदर वो फ्लेक्सिबिलिटी है, वो रिजिडिटी उस लिहाज उस तरीके की नहीं दिखाई पड़ती है।
जी।
तो कोर्स करेक्शन वो कर सकते हैं, लेकिन मुझे उसकी संभावना काफी कम दिखाई पड़ती है, बहुत ही बहुत ही कम दिखाई पड़ती है।
हाँ। खासतौर से इंटरनल फंक्शनिंग में।
आ, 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 पार्टी के अंदर देखिए कोई ये अपने तरीके की अकेली पार्टी जिसके अंदर कोई इंटरनल स्ट्रक्चर्स ही नहीं है।
राइट।
आप भारतीय जनता पार्टी के अंदर तो आप देखिए ऊपर से नीचे तक भले ही नरेंद्र मोदी प्राइम मिनिस्टर है, लेकिन उनके यहाँ रेगुलर मीटिंग्स होती है, राष्ट्रीय अधिवेशन होते हैं और बूथ लेवल तक कार्यकर्ता होता है और उसका उसकी बाकायदा ट्रेनिंग होती है, सब कुछ होता है।
जी।
लेकिन आम आदमी पार्टी के अंदर इवन दिल्ली के अंदर भी अगर आप देखेंगे तो कोई सांगठनिक ढांचा है नहीं। वो अपने आप में अजीबोगरीब पार्टी है जो अपने ही संगठन को बनाती है और बिगाड़ती रहती है।
राइट।
तो इस इसका और, और दूसरी बात यह कि arvind kejriwal को संगठन में किसी तरीके का कोई यकीन नहीं है। This is his nature. He doesn't believe in organization, he he believes in creating waves to win elections. He believes he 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 very strongly believes कि संगठन से चुनाव नहीं लड़े जाते हैं, वेव क्रिएट की वेव्स क्रिएट करके चुनाव लड़े जा लड़े जा सकते हैं।
mass movement. जी।
और चूँकि उनको कामयाबी मिल चुकी है, दिल्ली में कामयाबी मिल चुकी है, पंजाब में कामयाबी मिली है, इस बार पार्शियली उनको थोड़ी बहुत कामयाबी उनको गुजरात में भी मिली है, गुजरात में भी मिली है।
गुजरात।
तो उनको वेव्स में एक यकीन है कि माहौल बना के हम चुनाव जीत सकते हैं। जहाँ तक विधानसभा चुनाव की बात है, मध्य प्रदेश का चुनाव तो पिछली बार भी बहुत मजबूती के साथ लड़ा था, लेकिन पॉइंट फाइव या पॉइंट सिक्स परसेंट वोट मिला था।
जी।
राजस्थान का भी चुनाव लड़ा था, उसमें भी कोई कामयाबी नहीं मिली थी।
जी।
हरियाणा का भी चुनाव लड़ा था, बहुत मजबूती के साथ लड़ने की कोशिश की, वहाँ भी कामयाबी नहीं मिली थी। तो कामयाबी उनको वही मिलती है जहाँ arvind kejriwal पूरी शिद्दत के साथ कैंपेन करती है। यहाँ तक कि विधानसभा चुनाव यूपी में भी इन्होंने बहुत कैंडिडेट खड़े किए थे, लेकिन वहाँ भी, हाँ, वहाँ भी एक परसेंट भी वोट नहीं मिला था।
जी, बहुत बहुत कैंपेन किए थे। जी।
तो अगर arvind kejriwal अगर आज की तारीख में अगर वो राजस्थान के अंदर या फिर मध्य प्रदेश के अंदर या फिर छत्तीसगढ़ के अंदर किसी एक स्टेट को चूज कर ले या कर्नाटक को चूज कर ले और वहाँ अगर वो खुद कैंपेन करे, सघन कैंपेन जैसे उन्होंने पंजाब के लिए किया, जैसे उन्होंने गुजरात के लिए किया, तो मैं मान सकता हूँ कि ये पांच छह परसेंट वोट ला सकते हैं।
या कर्नाटका में।
लेकिन ये सोचना कि पूरी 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 politics को चेंज कर देंगे या गुजरात की तरीके से कामयाबी हासिल करें, कम से कम मुझे अभी अभी दिखाई नहीं पड़ता है। हाँ, कैंपेन पिक करता है तो बात अलग होती है। जैसे अगर आपको ध्यान होगा तो गोवा में उनको छह परसेंट वोट है, और लगातार दूसरी बार इनको छह परसेंट वोट मिला है। लेकिन बहुत मेहनत करने के बावजूद भी वो छह परसेंट से वो सात परसेंट नहीं हुआ है, वो three six point three percent से सिक्स पॉइंट सेवन परसेंट हुआ है। तो मुझे ऐसा दिखाई नहीं पड़ता है कि छत्तीसगढ़ में या फिर मध्य प्रदेश में या तीसरा स्टेट कर्नाटक, वहां पे इनको कोई कोई बहुत ब्रेक थ्रू मिल सकता है। जो गोवा, जो गुजरात में ब्रेक थ्रू का एक बड़ा कारण ये भी था कि वहां पाटीदार मूवमेंट से जुड़े हुए लोग कुछ इनके साथ जुड़ गए थे।
हाँ।
तो वो वो एक आंदोलन की एक पृष्ठभूमि वहां बनी हुई थी। उस आंदोलन की पृष्ठभूमि को इन्होंने एक लॉन्चिंग पैड के तरीके से इस्तेमाल किया। उनके जो लीडर्स थे उनको भी राजनीति में इन्होंने उतारा, तो वो एक फायदा था। लेकिन ये फायदा इनको छत्तीसगढ़ में या मध्य प्रदेश में या कर्नाटक में फिलहाल दिखाई नहीं पड़ता है। लेकिन हाँ, मैं फिर ये कहता हूं, अगर छह महीने तक arvind kejriwal ने कोई एक स्टेट को चूज किया, वहां अगर वो जमकर कैंपेनिंग की, तो फिर वो सात से दस परसेंट तक वोट ला सकते हैं।
तो एक आखिरी सवाल आपसे, आप कह रहे थे थोड़ी देर पहले कि जनता उनमें एक तरह से सजेस्ट कर रहे थे कि अपने जो डिसइल्यूशनमेंट विद एग्जिस्टिंग politics है उसके रिडीमर देख के तौर पे arvind kejriwal और आम आदमी पार्टी को देखते हैं। तो इसको मद्देनजर रखते हुए जो एक आमतौर पे कहा जाता है हिंदुस्तान में राजनीति में अलग-अलग लोगों के बारे में अक्सर कहा रहा गया है, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के बारे में भी एक जमाने में कहा जाता था कि लंबे रेस के घोड़े हैं। तो क्या आम आदमी पार्टी और arvind kejriwal आपको लगता है कि लंबे रेस के घोड़े की क्या arvind kejriwal election after election में एक फैक्टर के तौर पे उभरेंगे कि हम आप जैसे लोग उनके प्रोस्पेक्ट्स के बारे में चर्चा करते रहे?
बहुत मुश्किल है कह पाना कि ये लंबे रेस के लंबी रेस के घोड़े हैं। देखिए, लंबी रेस का घोड़ा वही होता है जिसकी अपनी कोई, जिसका एक सांगठनिक ढांचा होता है। जैसे BJP और जनसंघ 1925 से आरएसएस है, उन्नीस सौ बावन इक्यावन में जनसंघ का गठन हुआ, लेकिन वो इतने लंबे समय तक हारने के बाद सस्टेन कर पाए क्योंकि ऑर्गेनाइजेशनल मसल पावर उनके पास थी। और वो ऑर्गेनाइजेशनल मसल पावर के साथ साथ एक आइडियोलॉजिकल इंफ्रास्ट्रक्चर भी इनके पास था, जिसका अपना एक अलग हाँ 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 इंफ्रास्ट्रक्चर का मतलब कि आपके पास एक यूटोपिया है कि हम हिंदू राष्ट्र बनाना है, और आइडियोलॉजिकल एक पूरी पूरी एक विचारधारा है, और उससे जुड़े हुए आइडियोलॉजी से जुड़े हुए जुड़े हुए कमिटेड वर्कर्स हैं।
एक कन्विक्शन जी, जी।
वो BJP की सबसे बड़ी ताकत है। Congress के पास भी एक लंबे समय तक एक संगठन था, उनका एक आइडियोलॉजिकल स्ट्रक्चर था, विचारधारा थी, उसका एक यूटोपिया था, उससे जुड़े हुए लोग थे।
जी।
लेकिन जैसे जैसे Congress पार्टी आगे बढ़ती गई, सत्ता की पार्टी बनती गई, वैसे वैसे वो हरास होता गया और वो खत्म हो खत्म आज वो बहुत कमजोर स्थिति में है। आम आदमी पार्टी के साथ क्या है कि जिस उद्देश्य को लेकर बनी थी वो बहुत जल्दी डाइल्यूट हो गया है, बहुत जल्दी डाइल्यूट हो गया है।
जी।
Aam Aadmi Party was Arvind Kejriwal and Aam Aadmi Party emerge as a rebel, जैसा मैंने कहा protest vote as a rebel, हाँ, Angry angry young man as a rebel who rebelled against the system, who challenged everybody.
Right. Angry young man, angry of the 21st century.
कितना भी पावरफुल आदमी हो, arvind kejriwal चैलेंज्ड। और तो लोगों को ये पसंद आता है, लोगों को लगता है एक आदमी तो है जो कम से कम जो सच बात कह रहा है कि सब चोर है तो एक आदमी कह रहा है कि ये चोर है, सब डकैत है तो कह रहा है कि एक आदमी डकैत है, और उसके लिए कोई भी कीमत चुकाने के लिए वो आदमी तैयार है।
Right.
तो वो जो रेबेलियसनेस थी, आप देखिए पिछले दिनों उसको इन्होंने बहुत सटली कन्वर्ट किया है। सटली क्या कन्वर्ट हो गए हैं पार्टी ऑफ गवर्नेंस, कि अब आप बिजली पानी की बात करने लगे हैं।
Right.
तो लोगों ने आपको बिजली पानी के लिए नहीं चुना था, लोगों ने आपको चुना था सिस्टम को ठीक करने के लिए, politics को ठीक करने के लिए, politics को बदलने के लिए। फिर अब उसमें तड़का क्या लग गया है कि इनके पास संगठन पर किसी तरीके का कोई यकीन है नहीं।
Right.
क्योंकि संगठन पे यकीन नहीं है, बूथ लेवल तक कार्यकर्ता अब आपके पास नहीं है, उनसे कोई रेगुलर कम्युनिकेशन नहीं है, उन तक मैसेजिंग नहीं है, उनसे कोई फीडबैक मैकेनिज्म टॉप पे आता नहीं है, फैसले सिर्फ एक आदमी के ऊपर निर्भर हो गए हैं। तो ये सिस्टम कितने दिन चल सकता है, ये अपने आप में सोचने वाली बात है। ये पूरी तरीके से वन मैन सेंट्रिक, लोग BJP को कहते हैं कि मोदी वन मैन आर्मी है, बट मोदी दरअसल वन मैन आर्मी है नहीं। वो, वो हाँ, आर्मी, वो उस, उस आर्मी के, के बहुत ही पावरफुल इंजन है, बहुत ही पावरफुल इंजन है।
आर्मी तो बहुत बड़ी है।
उनके पीछे करोड़ों के कार्यकर्ता हैं, बहुत रिसोर्सेस है, विचारधारा है, हिंदू राष्ट्र बनाने का सपना है और कमिटेड कार्यकर्ता है और कई ले, हाँ?
जी। और एक दुश्मन है।
कई, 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 और एक दुश्मन भी है।
और एक दुश्मन है, the other.
तो इसलिए, इसलिए BJP सस्टेन करती है, Congress पार्टी भी स्वतंत्रता आंदोलन गांधी नेहरू की वजह से सस्टेन करती है। ये लंबे समय तक सस्टेन कर पाएगी, मुझे इसमें हमेशा से संदेह रहा है। I am not a, मैं ज्योतिष नहीं, इसलिए मैं नहीं कह सकता कि क्या हो सकता है, बट जो मेरा अपना एनालिसिस कहता है कि या तो सडनली ये किसी दिन अखिल भारतीय स्तर पर छा जाएँगे या अचानक गायब हो जाएँगे, ऐसा, ऐसा मुझे लगता है।
नहीं, ऑब्वियसली।
अभी, अभी, अभी भी आप देखिए, आप अरविंद के, पहले arvind kejriwal के समकक्ष कम से कम पांच सात लोग थे जो नेशनली रिकॉग्नाइज्ड लीडर्स थे।
राइट।
आज की तारीख में arvind kejriwal, उनके नीचे आप बहुत गिनेंगे तो मनीष सिसोदिया या फिर संजय सिंह, और उनके पास भी कोई पावर्स नहीं है।
कोई नहीं है।
They, they have no independent autonomous decision making powers, they can't decide. In fact They do what they are asked to do by, by, by the top leadership, by, by arvind kejriwal.
right.
तो ऐसे लीडरशिप डेवलप नहीं होती और अ, बहुत ही एडहॉक बेसिस पे फैसले होते हैं, बहुत ही एडहॉक बेसिस पे, अ, किसी को अचानक, अ, अ, पार्टी में बड़ा पद दे दिया, कॉन्स्टिट्यूशन में उसकी जगह। अब जैसे अभी जो हाल का जो पोस्ट है कि, अ, जनरल सेक्रेटरी ऑर्गेनाइजेशन, ये पोस्ट तो, अ, पार्टी के संगठन में कहीं है ही नहीं, बट अचानक उन्होंने दे दिया बिना सोचे समझे।
जी।
तो उनको लगता है आज इस वक्त ये आदमी हमारे लिए इंपॉर्टेंट है, ये हमारे लिए बड़ा काम कर सकता है, उसको जिम्मेदारी दे दी। जैसे ही उसकी वैल्यू खत्म हुई उसको हटा के फिर किसी दूसरे आदमी को कर दिया। तो इस तरीके से संगठन नहीं चलते, इस तरीके से मूवमेंट नहीं चलते, बट लेकिन सक्सेस, अ, है, उनको मिल रही है, तो हमारे ख्याल से वो बहुत कामयाब है उस लिहाज से।
जी, जी। अब आगे क्या होगा वो तो देख के पता चलेगा कि वक्त ही बताएगा।
हाँ।
अ, एक प्रिंसिपल पार्टी से पार्टी ऑफ एडहॉकिज्म, आगे क्या होगा पता नहीं। आशुतोष, आपने इस कार्यक्रम में मतलब बहुत ही ब्रिलियंट तरीके से आम आदमी पार्टी के फाउंडेशनल प्रिंसिपल्स किस प्रोसेस से उभर के आया, क्या-क्या चैलेंजेस फेस किए और अभी जो क्राइसिस है उसके सामने उसको क्या उभा, मतलब उसको ओवरकम कर पाएंगे कहना बहुत मुश्किल है। लेकिन हमारे साथ इस कार्यक्रम में जुड़ने के लिए बहुत धन्यवाद। मेरे ख्याल से जो भी श्रोता ये सुने होंगे आशुतोष की बातें, उनको आम आदमी पार्टी के कल, आज और कल के बारे में काफी कुछ समझ में आ गया होगा। नमस्कार।